हेलो दोस्तों, आज हम बनाने जा रहे हैं Hyderabadi style paneer masala recipe, जिसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा लजीज लगते हैं देखने में और खाने में काफ़ी ज़्यादा जो है टेस्टी लगते हैं। चलिए आज इसे हम बनाते हैं, पर उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर दीजिएगा। सबसे पहले हम यहाँ पर एक कढ़ाई लेंगे और उसमें यहाँ पर मैंने सरसों का तेल लिया है दो बड़े चम्मच के करीब, और यहाँ पर ढाई सौ ग्राम के लगभग पनीर ले लिया है और इसे बड़े-बड़े लंबे साइज में इसे हमने कट कर लिया है। तेल जैसे ही गर्म हो जाए उसके अंदर हम पनीर डाल करके इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। जितना ज़्यादा ये सिंपल तरीके से बनता है उतना ही ज़्यादा ये शाही लगता है देखने में। बहुत ही बढ़िया और गजब का जो है इसका टेस्ट आता है। एक बार आप इस रेसिपी को इस तरीके से बना करके देखिए, बहुत ही ज़्यादा आपको पसंद आएगी। अब देखिए यहाँ पर मैंने जो है इसे पनीर को फ्राई कर लिया है और इसे हम निकाल लेंगे इस तरीके से, जिससे इसका सारा ऑयल जो है वो नीचे गिर जाए। दोस्तों आप सबसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अब देखिए यहाँ पर जो पनीर है वो अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब इसे हम क्या करेंगे कि पानी में, गुनगुने पानी में इसे हम डाल देंगे और इसे इसी तरीके से छोड़ देंगे। इससे जो पनीर है वो काफ़ी देर तक सॉफ्ट बने रहेंगे। अब उसी जो कढ़ाई हमने ली थी उसी में जो तेल बचा हुआ है उसके अंदर हम दो कटे हुए प्याज लेंगे, आठ से दस कली लहसुन के लेंगे, दो हरी मिर्च और एक इंच अदरक का अदरक का टुकड़ा ले लेंगे और इन सबको इसके अंदर डाल करके थोड़ी देर इसे फ्राई कर लेना है, यानी कि प्याज को जो है थोड़ा सा सुनहरा होने तक इसमें फ्राई कर लेना है। बहुत ही ज़्यादा आसान है इस रेसिपी को बनाना और बहुत ही ये टेस्टी लगता है खाने में दोस्तों, बहुत ही जल्दी बन करके तैयार भी हो जाता है। और देखिए यहाँ पर जो प्याज है वो हमारे फ्राई हो चुके हैं। बहुत ज़्यादा इसे लाल भी नहीं करना है, बस थोड़ा बहुत इसमें कलर आ जाए तो बस आधे ये प्याज पक जाने चाहिए। बस इसे इसी तरीके से हमें फ्राई करके इसे निकाल लेना है। अब इसे छलनी में इसी तरीके से छान करके निकाल लेंगे, जिससे इसका जो सारा तेल है वो निकल जाए। अब हम क्या करेंगे, इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब ये थोड़े से ठंडे हो जाएंगे तब इसे हम मिक्सी जार में डाल करके इसका हम पेस्ट तैयार करेंगे। देखिए यहाँ पर ये थोड़ा सा ठंडा हो चुका था और इसे हम इसके अंदर डाल देते हैं। अब एक मुट्ठी के करीब जो है यहाँ पर मैंने पुदीना लिया हुआ है और इसे हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और जितना हमने पुदीना लिया हुआ था उतना ही हमने यहाँ पर हरी धनिया की पत्तियाँ भी ली हैं, इसे भी हम इसके अंदर डाल देंगे और इसके साथ में इसका एक पेस्ट तैयार कर लेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, इसका पेस्ट जो है तैयार है। अभी ये काफ़ी जो है सूखा लग रहा है। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसमें यहाँ पर तीन से चार चम्मच के करीब जो है दही डालेंगे। ये ताज़ी दही है, यहाँ पर खट्टी दही बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, फ्रेश दही डालना है और इसे दही डाल करके इसका एक पेस्ट बना लेना है अच्छे से। अब आप देख सकते हैं पेस्ट कितना बढ़िया हमारा तैयार है। अब हम उसी कढ़ाई में जो है तेल जो बचा हुआ है उसमें थोड़ा सा तेल और ऐड कर देंगे और उसमें हमने यहाँ पर थोड़े से खड़े मसाले लिए हैं, जैसे कि तेज़ पत्ता लिया है, बड़ी इलायची, छोटी इलायची लिया है, काली मिर्च लिया है और जीरा लिया है। इन सबको हम इसी तेल में डाल देंगे।
आधा छोटी चम्मच के करीब यहाँ पर जो है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को भी ऐड कर देंगे, इससे तेल का जो कलर है वो काफ़ी अच्छा आएगा। अब इसमें हम जो अपने मसाला जो हमने तैयार करके रखा था उसे हम इसके अंदर डाल देंगे और मिक्सी जार में जो भी मसाला लगा हुआ है उसे भी हम इसमें डाल देंगे और उसमें पानी डाल करके थोड़ा सा पानी जो है इसके अंदर हम मसाले में डाल देंगे। देखिए इस तरीके से इसे सब मिला लेना है अच्छे से। अब इस मसाले को हमें दो मिनट तक अच्छे से भूनना है क्योंकि हमने इसमें दही ऐड किया है तो दही को हमें अच्छे से यहाँ पर पका लेना है। अब देखिए दो मिनट यहाँ पर हो गए हैं इसे भूनते हुए। अब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। एक चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर यहाँ पर डाल देंगे और एक आधा छोटी चम्मच यहाँ पर मैंने पनीर मसाला लिया है। आप कोई सा भी पनीर मसाला यहाँ पर ले सकते हैं, उसे भी हम इसमें डाल देंगे। थोड़ा सा, बहुत ही थोड़ा सा यहाँ पर मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है क्योंकि हम इसे बहुत ज़्यादा तीखा नहीं बनाने वाले हैं। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप यहाँ पर मिर्ची की क्वांटिटी ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सबको साथ में डाल करके दो मिनट के लिए भून लेना है। मसालों से अगर मसाला ज़्यादा ड्राई लगे तो इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे ढक करके दो से तीन मिनट के लिए इसी तरीके से छोड़ देना है जब तक कि मसाले में से तेल बाहर ना आ जाए। देखिए मसालों में से तेल जो है बाहर आ गया है। अब इसे भी हम फिर से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और अच्छे से एक मिनट के लिए भून लेते हैं। अब देखिए मसाला हमारा यहाँ पर तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर अब हम दो चम्मच के करीब यहाँ पर फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे। आप इसके जगह पर ताज़ी मलाई भी घर की जो है यहाँ पर डाल सकते हैं। इस, इसे डालने से इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है और खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है। अब इसे मिक्स करते हुए एक मिनट तक जो है इसे भून लेंगे, जिससे मलाई जो है वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए और अच्छे से पक जाए। अब देखिए यहाँ पर मसाला हमारा पूरी तरह से जो है अच्छे से भुन गया है। अब इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और पानी ऐड करने के बाद इसे भी हम अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। अब इसे ढक करके दो मिनट के लिए और पका लेते हैं। देखिए दो मिनट यहाँ पर हो गए हैं। अब इसे हम खोल करके चेक कर लेते हैं। देखिए मसाला हमारा पूरी तरह से अच्छे से पक गया है। और अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर अब हम नमक डालेंगे। नमक हम एक छोटी चम्मच के करीब यहाँ पर डाल देंगे या फिर स्वाद अनुसार आपको यहाँ पर नमक डाल देना है। अब नमक डालने के बाद भी इसे भी हम पका लेंगे अच्छे से। और उसके बाद जो हमने पनीर रखा हुआ है पानी के साथ में ही इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। बहुत ही थोड़ा सा मैंने यहाँ पर पानी डाला है। अगर आपको ग्रेवी जो है थोड़ी पतली चाहिए तो आप इसमें जो है पानी ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। लेकिन जो ये हैदराबादी जो पनीर मसाला होते हैं ये काफ़ी जो है गाढ़े बनते हैं, काफ़ी थिक बनते हैं, तो इसमें मैंने बहुत ही कम पानी डाला है। अब इसे भी ढक करके दो से चार मिनट के लिए पका लेना है अच्छे से। और देखिए हमारा जो पनीर मसाला है ये एकदम तैयार है। बहुत ही अच्छी सी इसमें से खुशबू आ रही है और बहुत ही ज़्यादा यमी बना है ये। आप इसे नान के साथ में खाइए, रोटी पराठे के साथ में खाइए, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगता है खाने में।
अब इसमें हम डाल देंगे आधा छोटी चम्मच के करीब जो है गरम मसाला पाउडर, थोड़ा सा कसूरी मेथी यहाँ पर ऐड कर देंगे और ताज़ी कटी हुई हरी धनिया को भी हम डाल देंगे। बहुत ही इजी रेसिपी है दोस्तों और बहुत ही जो है लजीज लगती है ये खाने में। देखिए कितनी जल्दी यहाँ पर ये बन करके तैयार भी हो गई है। दोस्तों आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, thank you for watching.